दोस्तों कहते हैं ना कि उपर वाला जब भी कुछ करता है तो हमारे भले के लिए ही करता है और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि आज कल हमारी दुनिया में इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं रह गई है लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो अपनी मुश्किलों को भूल कर दूसरों की मुश्किलों को हल करने में लग जाते हैं और दोस्तों ऐसे ही आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे इंसानों की इंसानियत से रूबरू करवाएंगे जिन्होंने अपने जान जोखिम में डाल कर कुछ ऐसे जानवरों की जान बचा दिखाई जिसे देखकर आप हैरान जरूर हो जाओगे जिसके बारे में जानना आपके लिए बेहदी जरूरी है क्योंकि हम सभी जानते हैं कि इंसान तो खुद की मदद आवाज या गुहार लगा कर ही लेता है लेकिन कुछ ऐसे बेजुबान जानवर जो वो अपनी मदद खुद नहीं कर सकते जिनकी मदद इन इंसानों ने की है दोस्तों स्टेडियो के पत्थरों के बीच एक मुसाफिर ने स्लॉट के बच्चे को देखा और देखकर मानों ऐसा लग रहा था कि वो मदद की गुहार लगा रहा था लेहरों की तेजी के कारण ये बच्चा यहाँ पर फस गया हुगा लेकिन इनका रखवाला उपर वाला होता है और जब उन्हें कोई कुछ नहीं कर सकता तो बाद में इन बच्चों को बचा कर एनिमल फिल्टर में ले जाया गया तो दोस्तों मानते हो ना कि इन बेजुबान का उपर वाला रखवाला होता है तो ठोको लाइक वीडियो पर आगे की और वीडियो देखने के लिए नमबर चार दोस्तों अगर कोई ऐसा मौसम हो जिसमें सबसे ज़्यादा जानवा जिन्दगी से हार जाते हैं तो वो है सर्दे का मौसम वो हिरन जो आप देख रहे हैं वो बेजुबान है ऐसे नदी के उपर फस गया कि जो सर्दी की वज़े से बर्फ बन चुकी थी और नजाने कितने प्रयास के बावजूद भी ये हिरन खुद को वहां से बाहर नहीं निकाल सका और अपनी मौत का इंतजार करते वक्त एक इंसान वहां आ गया वो अपने बोट लेकर वहां गया और अगर थोड़ी से वे गलती होती तो वो बर्फ तूट जाती और इन दोनों की जान चली जाती लेकिन असली हिरो तो वही होते हैं ना जो वो कर दिखाते हैं जो मामूली डर्पो का आदमी नहीं कर सकता और ये महान इनसान अगर यहां नहीं आता तो शायद वो हिरन नहीं बच पाता नमबर तीन दोस्तों कहते हैं ना कि अकसर कुते इनसान से ज़दा वफादार होते हैं लेकिन यहां पर उल्टाई हो गया यहां इनसान कुतों से ज़दा वफादार निकले और इन इनसानों में अपनी जान जोखे में डाल कर इस कुट्टे को वहां से निकाल लिया जहां से वो चाहकर भी वापस नहीं आ सकता था और इन लोगों ने खुद की जान को जोखे में डाल कर इसे उपर निकाला क्योंकि अगर एक भी इंसान के हाथ की पकड़ छूप जाती तो वो सभी मर जाते दोस्तों यहाँ एक बिल्ली का बच्चा मरने के कगार पर था और उसे कोई भी हलचल नजर नहीं आ रही थी और सभी को लगा कि अब ये नहीं रहा लेकिन इन लोगोंने कोशिश नहीं हारी और उन्होंने उसे ऑक्सिजन मांक्स लगा दिया और पानी डाल दिया उस वक्त एक चमतकार हुआ और जब वो बिल्ली का बच्चा फिर से जिन्दा हो गया नमबर एक दोस्तों एक बतक के बच्चे सड़क के किनारे बने गटर के होल में गिर गए लेकिन कोई भी इने बचाने नहीं आया इनकी मा के पास उनको तड़कता देखने के लावा कोई रास्ता नहीं था और तभी कुछ लोग वहाँ आये और उन्होंने एक एक बच्चे को गटर से बाहर निकाल दिया तो क्यों दोस्तों आपको क्या लगता है इनसानियत अभी भी हमारी धर्ती पर मौझूद है या नहीं हमें कॉमेंट सेक्षन में इस वीडियो को देखने के बाद येस और नो लिखकर जवाब जरूर दीजेगा और दोस्तों मैं उन लोगों नाम बताने जा रहा हूं जो हमारी वीडियो को रोजाना देखते हैं लगातार कॉमेंट के जरी अपना प्यार हम तक पहुँचाते रहते हैं सबसे पहले सुनील पासवान और दूसरे मडी शानवाज तो दूस्तों अगर आप भी चाते हैं आने वाले वीडियो में आपका नाम लिया जाए तो हमें कोमेंट सेक्शन में कोमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसे लगी और दोस्तों वीडियो अच्छे लगी हो तो क्या करना है लाइक करना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है और अगर आप हमारे चैनल पर नए है ना तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी और भी इसी तरह की वीडियोज आपको मिलती रहे सबसे पहले धन्यवाद